नमस्कार दोस्तों, Sahitya Samadhan के मंच से मैं डॉ. रीता गौड़ आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, SET की परीक्षा 26 तारीख को तय है, तो इसलिए Sahitya Samadhan की टीम ने ये तय किया कि एक दो सत्रों में हम SET के पिछले किसी भी एक प्रश्न पत्र पर चर्चा कर लें ताकि आपका कॉन्फिडेंस परीक्षा के लिए बढ़ जाए। तो आज हम 2013-14 में जो SET की परीक्षा हुई थी उसके एक प्रश्न पत्र पर हम बात करने वाले हैं और इस प्रश्न पत्र में लगभग 75 प्रश्नों पर चर्चा की जा रही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सत्र। सबसे पहला प्रश्न है, निम्नांकित में से किस युग्म के दोनों कवि संप्रदाय निरपेक्ष कृष्ण भक्त कवि हैं? तो किस बात पर ध्यान देना है? संप्रदाय निरपेक्ष शब्द पर ध्यान देना है और कृष्ण भक्त कवि पर ध्यान देना है। ऑप्शंस हैं मीरा और राम राय, मीरा और हित हरिवंश, रसखान और मीरा, रसखान और छीत स्वामी। तो दोस्तों सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है क्योंकि रसखान और मीरा दोनों ही किसी भी धार्मिक संप्रदाय से जुड़े हुए नहीं थे। राम राय सिख गुरु थे, हित हरिवंश राधा वल्लभ संप्रदाय से जुड़े थे और छीत स्वामी आप सभी जानते हैं अष्टछाप के कवियों में इनकी गणना की जाती है। तो इसलिए आंसर इस प्रश्न का होगा सी। अगले प्रश्न पर आते हैं। सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी भक्तिकाल को हिंदी का स्वर्ण युग मानने वाले पहले विद्वान हैं। आपके लिए बहुत ही आसान बात है, हिंदी साहित्य के इतिहास के सत्रों में हम इस पर चर्चा कर चुके हैं। ऑप्शंस है कारसा दतासी, ये दो बार हो गया है दोस्तों, B Shiv Singh Sengar, C Grierson और डॉक्टर नगेंद्र। तो दोस्तों सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है क्योंकि ग्रियर्सन ने ही सबसे पहले भक्तिकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग कहकर के संबोधित किया। तो आंसर इस प्रश्न का होगा सी। अगला प्रश्न, एक कथन है सिद्धों की वाममार्गी भोग प्रधान योग साधना की प्रतिक्रिया के रूप में आदिकाल में नाथ पंथियों की हठ योग साधना आरंभ हुई। दूसरा कथन है सिद्धगण नारी भोग में विश्वास करते थे किंतु नाथपंथी उनके विरोधी थे। इन कथनों से संबद्ध सही विकल्प है। ए विकल्प है कथन ए गलत है, कथन बी सही है, बी है कथन ए और कथन बी एक दूसरे के पूरक हैं, सी दोनों कथन गलत हैं और डी दोनों कथन एक दूसरे के विरोधी हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम इन कथनों पर बहुत अच्छे तरीके से ध्यान देंगे, सिद्धों की वाममार्गी भोग प्रधान योग साधना की प्रतिक्रिया के रूप में नाथ पंथ का उदय हुआ, ये बात अपने आप में बिल्कुल सही है। ये बात दूसरे कथन में जो ये बात कही गई है कि सिद्धगण नारी भोग में विश्वास करते थे, सिद्धों के विषय में ये कथन भी पूरी तरह से सही है, लेकिन नाथपंथी उनके इस विचार के विरोधी थे, ये बात भी पूरी तरह से सही है। तो ऐसी स्थिति में बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि कोई भी विकल्प ऐसा नहीं है जहाँ पर यह लिखा गया हो कि दोनों कथन सही हैं, ए कथन और बी कथन दोनों सही हैं, बल्कि ये कहा गया है कि कथन ए और कथन बी एक दूसरे के पूरक हैं, जो कि बिल्कुल उचित बात है। तो ऐसी स्थिति में इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ बी। अगला प्रश्न, हिय निर्गुण नयन ही सगुन, रसना नाम सुनाम, मनहु परट संपुट लसत, तुलसी ललित ललाम। तुलसी की इन पंक्तियों का आशय है दोस्तों, ये पंक्तियाँ दोहावली, तुलसी की कृति दोहावली से ली गई है और इसका अर्थ पहले हम समझ लेते हैं। हिय निर्गुण, तुलसीदास जी कहते हैं कि जिसके हृदय में निर्गुण ईश्वर का निवास हो, नयन ही सगुन, और नेत्रों में वो सगुण ईश्वर को देखता हो। रसना नाम सुनाम, रसना का मतलब होता है जीभ, जिह्वा, और जिसकी जिह्वा पर राम का सुंदर नाम हो, यानी भगवान का सुंदर नाम हो, मनहु वो व्यक्ति ऐसे शोभायमान होता है जैसे मनहु यानी मानो परट संपुट लसत, जिस प्रकार सोने की एक डिबिया में लसत मतलब शोभायमान होता है, तुलसी ललित ललाम यानी कोई सुंदर रत्न सुशोभित हो रहा हो, ये इसका पूरा कथन है। यानी यहाँ पर इस दोहे में निर्गुण ब्रह्म के स्वरूप की भी विस्तृत बात की गई है और सगुण की भी बात की गई है। अब ऑप्शंस देखते हैं। पहला है तुलसी विशुद्ध राम भक्त थे। ये बात यहाँ कहीं भी ज़ाहिर नहीं हो रही है क्योंकि राम का नाम तुलसी ने यहाँ कहीं नहीं लिया है। तुलसी यहाँ पर नाम शब्द में ही निहित है ये बात कि वे इसका अर्थ हम राम के अर्थ संदर्भ में भी ले सकते हैं क्योंकि तुलसी निस्संदेह राम भक्त कवि थे, लेकिन इसे हम ईश्वर के अर्थ में, ब्रह्म के अर्थ में भी ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पर कवि दोनों ही प्रकार के ईश्वर के स्वरूपों की बात कर रहे हैं। तो तुलसी विशुद्ध राम भक्त थे। तुलसी द्वारा यहाँ निर्गुण एवं सगुण का समन्वय अभिप्रेत है। अभिप्रेत का मतलब होता है वांछित है, इच्छित है। तुलसी हृदय की शुद्धि की बात करते हैं। तुलसी राम के गुणों की बजाय रूप पर मुग्ध हैं। तो देखिए दोस्तों, राम भक्त थे, ये बात यहाँ कहीं ज़ाहिर नहीं हो रही है। हृदय की शुद्धि की बात भी यहाँ नहीं की गई है। राम के गुणों की बजाय रूप पर मुग्ध हैं, ये बात भी यहाँ कहीं स्पष्ट नहीं हो रही है। इस लिए बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि यहाँ निर्गुण और सगुण ईश्वर के, परमात्मा के, ब्रह्म के दोनों रूपों की बात की जा रही है और समन्वयवादी प्रवृत्ति तुलसी के साहित्य की अपने आप में एक बहुत बड़ी विशेषता है। तो उस बात को भी ध्यान में हम रखेंगे। तो आंसर इस प्रश्न का हुआ बी।
अगला प्रश्न, हिंदी के संत काव्य में किस धर्म की स्थापना का प्रयास है? इस्लाम धर्म, हिंदू धर्म, विश्व धर्म या जैन धर्म? आप सभी जानते हैं दोस्तों, मान लीजिए संत काव्य यानी निर्गुण काव्य, निर्गुण काव्य यानी कबीर। निर्गुण में संत और सूफी दोनों आते हैं, लेकिन निर्गुण काव्य धारा की जिस शाखा की यहाँ बात की जा रही है वो है संत काव्य धारा, और जिसमें कबीर दास प्रमुख हैं, उन्हीं को ध्यान में रखकर हम इस प्रश्न को समझेंगे। तो पहले इस्लाम धर्म की बात की जा रही है, तो कबीर ने कोई भी साखी, कोई भी पद ऐसा नहीं लिखा जिसमें ये इस्लाम धर्म के स्थापना का प्रयत्न कर रहे हो। उन्होंने बुराई किसी भी धर्म की हो, हर बुराई, हर आडंबर, चाहे वो इस्लाम का हो चाहे वो हिंदू धर्म का, उस पर कुठाराघात किया। तो पहला कथन तो ये यहाँ गलत हो जाता है। विकल्प हिंदू धर्म की स्थापना का प्रयास भी नहीं किया, ये भी गलत हो जाता है। और जैन धर्म की तो कोई बात कबीर के साहित्य में मिलती ही नहीं। तो ऐसी स्थिति में सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि वे धर्म को मानव के संदर्भ में, अखिल विश्व के मानव समुदाय के संदर्भ में देखते हैं, यानी विश्व धर्म की स्थापना का प्रयास करते हैं। तो आंसर इसका होगा सी। अगला प्रश्न, संत काव्य के संदर्भ में कौन सी उक्ति सही नहीं है? पहला, संत काव्य में युगबोध मिलता है। दूसरा, संत काव्य की भाषा कृत्रिमता विहीन, सरल और सहज है। तीसरा, संत काव्य में रस निरूपण का विशेष प्रयास मिलता है। तीस, चौथा, संत काव्य में आत्मानुभूति की प्रामाणिकता पर बल दिया गया है। तो देखिए, संत काव्य में युगबोध है, यदि युगबोध न होता तो कबीर अंधविश्वासों और रूढ़ियों पर प्रहार नहीं करते। इसका मतलब है युगबोध है, यानी ये कथन बिल्कुल सही है। संत काव्य की भाषा कृत्रिमता विहीन, सरल और सहज है, ये कथन भी सही है, क्योंकि यदि वे कठिन भाषा को अपनाते तो उनकी भाषा पंचमेल खिचड़ी नहीं कहलाती, सदुकड़ी नहीं कहलाती, जिसमें भारत की अनेक स्थानीय भाषाओं के शब्दों का मेल देखने को मिलता है। तो यानी ये कथन भी बिल्कुल सही है। तीसरे विकल्प पर आते हैं, संत काव्य में रस निरूपण का विशेष प्रयास मिलता है। देखिए, संत काव्य हृदय की आध्यात्मिक भावनाओं की सहज अभिव्यक्ति है, वहाँ कहीं भी किसी भी प्रकार के रस का, अलंकार के स्थापना का प्रयास नहीं किया गया है। तो ये कथन संत काव्य के विषय में पूरी तरह से गलत है। संत काव्य में आत्मानुभूति की प्रामाणिकता पर बल दिया गया है, ये कथन भी बिल्कुल सही है। तो इस प्रश्न का भी सही उत्तर होगा सी। अगला प्रश्न, हिंदी प्रेमाख्यान काव्य परंपरा को फारसी मसनवियों से प्रभावित मानने के लिए aacharyaramchandrashukla ने इनमें से कौन से तर्क को आधार बनाया? क्या बात ध्यान में रखनी है कि प्रेमाख्यानक परंपरा में जो प्रेम काव्य लिखे गए, जो सूफी काव्य लिखे गए, उसमें फारसी मसनवी शैली से प्रभावित माना है शुक्ल जी ने उन काव्यों को, और उस, उस फारसी मसनवी शैली से प्रभावित मानने के मूल में आधार क्या है? अब विकल्प दिए गए हैं हिंदी प्रेमाख्यानों के कथानक। तो हिंदी प्रेमाख्यानों के कथानक विकल्प इसलिए सही नहीं होता हो सकता दोस्तों, क्योंकि ये सभी कथानक हिंदू धर्म में लोकप्रिय थे, यानी भारतीय लोक जीवन से ही लिए गए थे। हिंदी प्रेमाख्यानों के नायकों के नाम ये भी नहीं सही हो सकता क्योंकि वे सब हिंदी नाम है, हिंदू नाम है। सी, हिंदी प्रेमाख्यानों के प्रेम चित्रण में नायिका की अपेक्षा नायक में विरह का आधिक्य, ये कथन बिल्कुल सही इस संदर्भ में प्रतीत होता है, क्योंकि जितने भी सूफी काव्य लिखे गए उसमें नायिका की अपेक्षा नायक की विरह वेदना अधिक दर्शाई गई है और इतनी अधिक विरह वेदना है कि वो विश्वास की सीमा को पार कर जाती है, जिसके लिए एक शब्द साहित्य में है ऊहात्मकता। ऊहात्मकता यानी बातचीत को इतना बढ़ा चढ़ा करके कहना कि वो विश्वास की सीमा को लांघ जाए, यानी विश्वास करने योग्य ही न रह जाए। और ये जो ऊहात्मकता है विरह वर्णन की, ये फारसी मसनवी शैली की एक बहुत ही प्रमुख विशेषता है। तो इस बात को ध्यान में रखेंगे। तो ऐसी स्थिति में सी विकल्प हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। दूसरी बात, एक और बात पर मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगी कि नायक, नायिका की तुलना में नायक का विरह अधिक क्यों है? क्योंकि इन सूफी काव्यों में नायक को साधक के रूप में और नायिका को परमात्मा के परम शक्ति के रूप में देखा गया है। तो ऐसी स्थिति में नायक ही परमात्मा के विरह में व्याकुल होगा, इसलिए यहाँ नायक के विरह का आधिक्य दिखाया गया है। तो इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। प्रेमाख्यानों की जो भाषा है उसको भी उन्होंने आधार नहीं बनाया, क्योंकि सभी प्रेमाख्यानक भारतीय भाषा अवधि में लिखे गए हैं। तो आंसर इसका होगा सी। अगला प्रश्न, अष्टछाप के भक्त कवियों में वल्लभाचार्य के शिष्य कौन थे? ए विकल्प सूरदास, कुंभनदास, परमानंद दास, नंददास। बी सूरदास, परमानंद दास, कुंभनदास, कृष्णदास। सी कुंभनदास, सूरदास, परमानंद दास, छीत स्वामी। सूरदास, कुंभनदास, परमानंद दास, चतुर्भुज दास। तो दोस्तों बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। इन सभी अष्टछाप के कवियों के नामों से आप अच्छी तरह से परिचित हैं। सूरदास, परमानंद दास, कुंभनदास और कृष्णदास ये वल्लभाचार्य के शिष्य थे और उनके पुत्र ने अष्टछाप की स्थापना की थी और चार शिष्य उसमें विट्ठलनाथ के शामिल किए गए थे, जिनमें से नंददास, छीत स्वामी और चतुर्भुज दास, और इनके अलावा चौथे थे उनके गोविंद स्वामी। तो ये चार विट्ठलनाथ के जो वल्लभाचार्य के पुत्र थे उनके शिष्य थे, और शेष जो ये चार शिष्य हैं ये सभी शिष्य वल्लभाचार्य जी के थे। तो आंसर होगा इस प्रश्न का बी।
अगला प्रश्न, वैष्णव भक्ति के प्रतिष्ठापक आचार्यों में इनमें से नहीं है। A Shri Ramanujacharya, B Shri Shankaracharya, C Shri Vallabhacharya और डी निम्बार्काचार्य। तो दोस्तों ये जो तीन संप्रदाय हैं, रामानुज संप्रदाय, वल्लभ संप्रदाय और निम्बार्क, इन तीनों ने वैष्णव भक्ति का प्रचार और प्रसार किया, लेकिन श्री शंकराचार्य ने वैष्णव भक्ति का प्रचार और प्रसार नहीं किया, बल्कि अद्वैत वेदांत की स्थापना की। अद्वैत वेदांत के संस्थापक, इसलिए बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित रचनाओं और उनके रचनाकारों को सुमेलित कीजिए। ऑप्शंस हैं मृगावती, मंझन, पद्मावत, मलिक मोहम्मद जायसी, चंदायन, कुतुबन, मधुमालती, मुल्ला दाऊद। तो दोस्तों देखिए, मृगावती आप अपन हम सूफी काव्य पढ़ चुके हैं, मृगावती कुतुबन के द्वारा लिखी गई, पद्मावत ने लिखा है मलिक पद्मावत लिखा गया है मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा, चंदायन मुल्ला दाऊद का है और मधुमालती मंझन के द्वारा लिखी गई। तो अब देखते हैं कि इस आधार पर कौन सा विकल्प हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। तो हमें देखना है ए का तीसरा सही है और बी का दूसरा। तो ए का तीसरा और बी का दूसरा, यानी ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। सी का चौथा यहाँ पर बताया जा रहा है और डी का पहला, वो भी देख लेते हैं। सी का चौथा और डी का पहला बताया जा रहा है, यानी ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। आंसर हमारा होगा ए। अगला प्रश्न, उनका सारा काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है, उसमें केवल लोक और शास्त्र का ही समन्वय नहीं है। तुलसी के संदर्भ में यह पंक्ति किसने लिखी? विकल्प है aacharyaramchandrashukla, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य राममूर्ति त्रिपाठी या विश्वंबर नाथ उपाध्याय। तो दोस्तों ये बहुत ही प्रसिद्ध कथन है और ये कथन आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का है और उन्होंने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में इस कथन का उल्लेख किया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बी। अगला प्रश्न, मध्यकालीन गौड़ीय संप्रदाय का किससे संबंध है? कृष्ण भक्ति काव्य से, संत काव्य से, सूफी काव्य से या राम भक्ति काव्य से? तो दोस्तों मध्यकाल का जो गौड़ीय संप्रदाय था उसका संबंध कृष्ण भक्ति काव्य से है और ये गौड़ीय संप्रदाय चैतन्य महाप्रभु के नेतृत्व में विकसित हुआ। तो आंसर हमारा होगा ए। और इसका प्रचार इन्होंने गौड़ीय संप्रदाय यानी कृष्ण भक्ति का प्रचार बंगाल में किया।
इन बिंदुओं को आप ध्यान में रखेंगे तो आंसर इस प्रश्न का होगा ए। अगले प्रश्न पर आते हैं। जान्यो चहेज थोड़े ही रस कवित्त को वंश, तिन रसिकन के हेतु यह कीन्हो रस सारंस। रीतिकालीन कवि की पंक्तियाँ हैं ये, और इसमें ये कहा गया है कि मैं थोड़े कवित्व के द्वारा, एक छोटे से कवित्व के द्वारा जो रसिक व्यक्ति हैं, जो काव्य में रुचि रखते हैं, काव्य के आनंद को अनुभव करते हैं, उनके लिए ये कवित्व की रचना कर रहा हूँ। प्रश्न पूछा गया है, ये पंक्तियाँ रीति साहित्य की किस प्रवृत्ति की ओर संकेत करती हैं? विकल्प हैं आचार्यत्व, रीति सिद्ध, रीत मुक्त और भक्ति। तो दोस्तों ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि आचार्यत्व यानी अपने पांडित्य प्रदर्शन के लिए वे काव्य रचना कर रहे हैं जिसमें रस, रसिकों को आनंद प्राप्त हो, यानी रस संप्रदाय की स्थापना का प्रयास यहाँ पर किया जा रहा है। तो आंसर हुआ ए। अगला, रीतिकाल में इनमें से कौन सी परिस्थिति नहीं थी? ए, विलास वैभव का खुला प्रदर्शन बिल्कुल था। समाज में सामंतवादी के, सामंत शाही के दोष दिखाई दे रहे थे, ये भी था। सी, औरंगज़ेब की धार्मिक सहिष्णुता के कारण उपद्रव शांत हो गए थे, ये नहीं था। बल्कि औरंगज़ेब धार्मिक सहिष्णु था ही नहीं, वो धार्मिक दृष्टि से एक असहिष्णु शासक था। और यही कारण है कि जाटों के, सतनामियों के और न जाने कितने विद्रोह क्षेत्रीय स्तर पर अलग-अलग स्थानों पर उत्पन्न हो रहे थे। तो ये कथन बिल्कुल असंगत है। कवियों को आश्रयदाताओं की रुचियों का ध्यान रखना पड़ता था, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि रीतिकालीन साहित्य इसका जीता जागता प्रमाण है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सी। अगला प्रश्न, रीतिमुक्त काव्य की विशेषता इनमें से नहीं है। ए, प्राचीन काव्य परंपरा का त्याग, बी, व्यथा प्रधान प्रेम वर्णन, सी, ऐन्द्रिय वासना की प्रधानता, डी, भावावेगों की मुक्त भाव से अभिव्यक्ति। वैसे तो दोस्तों देखिए, रीति काल में ऐन्द्रियता प्रचुर मात्रा में विद्यमान है, लेकिन यहाँ पर बात की जा रही है रीति मुक्त काव्य की। तो रीति मुक्त काव्य के में ऐन्द्रिय वासना की प्रधानता बिल्कुल भी नहीं थी। इन कवियों ने प्रेम के संबंध में अपने उन्मुक्त और उज्जवल विचारों को, पवित्र विचारों को अभिव्यक्त किया और उनके उन भावों में ऐन्द्रियता का स्पर्श लेश मात्र भी दिखाई नहीं देता। तो ये कथन यहाँ पर बिल्कुल गलत है और ये विशेषता रीतिमुक्त काव्य की नहीं है। तो आंसर होगा हमारा सी। अगला प्रश्न, लोग ही लागे कवित्त बनावत, मोहितो मेरे कवित्त बनावत, यह पंक्ति किसकी है? बहुत ही प्रसिद्ध पंक्ति है। ऑप्शंस दिए गए हैं आलम, मतिराम, घनानंद और बोधा। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। घनानंद आप सभी जानते हैं रीति मुक्त काव्यधारा के कवि थे।
और उन्होंने ही ये बात कही, यानी ये छंद कहा, ये पंक्तियाँ कही कि लोग कहते हैं, लोग तो कवित्व को प्रयत्न पूर्वक बनाते हैं, लेकिन मुझे तो मेरे कवित्व बनाते हैं, ये बात कही। यानी इसकी, इसका अभिव्यंजित अर्थ ये है कि मेरे जो कवित्व हैं वो मेरे हृदय की उन्मुक्त भावनाओं की सहज अभिव्यक्ति है। तो आंसर इस प्रश्न का होगा सी। वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती प्रहसन के रचनाकार कौन थे? A Devaki Nandan Khatri, B Bharatendu Harishchandra, C Pratap Narayan Mishra और डी श्रीधर पाठक। तो बहुत सरल है, बी इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा रचित प्रहसन है वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती। वो नाट्यकृति जिसमें व्यंग्य की प्रधानता होती है उसे दोस्तों प्रहसन कहा जाता है। तो आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? भाग्यवती श्रद्धाराम फुल्लौरी, परीक्षा गुरु श्रीनिवास दास, धूर्त रसिकलाल लज्जाराम शर्मा, चंद्रावली किशोरी लाल गोस्वामी। तो दोस्तों डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि चंद्रावली जो नाटक है वो भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा रचा गया, किशोरी लाल गोस्वामी के द्वारा नहीं। तो आंसर होगा इसका डी। अगला प्रश्न, तिलस्मी अय्यारी उपन्यास कौन सा है? भाग्यवती, चंद्रकांता, रस रहस्य या प्राचीन वृक्ष? तो दोस्तों बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। तिलस्मी और अय्यारी उपन्यास है चंद्रकांता, जो देवकी नंदन खत्री के द्वारा लिखा गया। इसके लेखक देवकी नंदन खत्री हैं और आप लोगों को यदि ध्यान हो तो टीवी पर इसका एक धारावाहिक भी प्रकाशित हुआ था, प्रसारित हुआ था चंद्रकांता नाम से। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? प्रगतिवाद मानववाद, प्रगतिवाद आध्यात्म, प्रगतिवाद वर्ग संघर्ष और प्रगतिवाद सामाजिक यथार्थ। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि प्रगतिवाद मानववाद की बात करता है, क्योंकि छोटे से छोटा जो दलित शोषित व्यक्ति है उसके भी कल्याण की बात, उसको भी आगे बढ़ाने की बात को लेकर चलता है प्रगतिवाद। वर्ग संघर्ष में बिल्कुल भी विश्वास नहीं करता, तो वर्ग संघर्ष का विरोधी है, इसलिए प्रगतिवाद और वर्ग संघर्ष बिल्कुल सही। प्रगतिवाद सामाजिक यथार्थ की अभिव्यक्ति करता है, ये बात भी बिल्कुल सही है। केवल सुमेलित नहीं है तो वो ये कि प्रगतिवाद में आध्यात्म के लिए कोई स्थान नहीं है। तो आंसर इसका होगा बी। अगला प्रश्न, प्रगतिवाद से जुड़ा हुआ रचनाकार नहीं है। A Ramvilas Sharma, B Rangey Raghav, C Kedarnath Agarwal और डी अज्ञेय। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अज्ञेय क्योंकि प्रयोगवाद के जनक, माने जाते हैं, तो उनका संबंध प्रगतिवाद से नहीं बल्कि प्रयोगवाद और नई कविता से है। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। शेष तीनों कवि रामविलास शर्मा, रांगेय राघव, केदारनाथ अग्रवाल तीनों ही प्रगतिवादी काव्यधारा से जुड़े हुए कवि हैं। आगे चलें। इस कविता में रासोन्मुखी मध्यवर्गीय समाज का जीवन चित्र है। इसमें मध्यवर्गीय व्यक्ति जीवन की समस्त जड़ता, कुंठा, अनास्था, पराजय और मानसिक संघर्ष के सत्य को बड़ी बौद्धिकता के साथ उद्घाटित किया गया है। ये पंक्तियां किस काव्य के संदर्भ में सटीक हैं? विकल्प है प्रयोगवादी काव्य, साठोत्तरी काव्य, प्रगतिवादी काव्य और द्विवेदी युगीन। तो देखिए दोस्तों, द्विवेदी युगीन काव्य तो आदर्श और नैतिकता का काव्य है और यहाँ आदर्श और नैतिकता की बात की नहीं गई है। प्रगतिवादी काव्य वर्ग संघर्ष अभी हम पढ़ चुके हैं और मार्क्सवादी प्रभाव का काव्य है, उसकी बात भी यहाँ नहीं की गई है। साठोत्तरी काव्य जीवन के कटु यथार्थ का काव्य है। केवल प्रयोगवादी काव्य ऐसा है जिसमें ये सभी विशेषताएं पूरी तरह से दिखाई देती है। कौन-कौन सी? मध्यवर्गीय जीवन की जड़ता, कुंठा, अनास्था, पराजय और मानसिक संघर्ष की जो सच्चाई है, मानसिक संघर्ष का जो यथार्थ है, उसकी अभिव्यक्ति प्रयोगवादी काव्य में देखने को मिलती है। और इस अभिव्यक्ति के लिए कवियों ने नए-नए प्रयोग किए। यही कारण है कि उस काव्यधारा का नाम प्रयोगवादी काव्य रखा गया। और प्रयोगवादी कवियों को अज्ञेय ने प्रसंगवश बता दूं मैं, राहों के अन्वेषी कहा है। इस बात को आप ध्यान में रखेंगे तो उत्तर होगा इसका ए। अगला प्रश्न, क्षणवादी और लघु मानववादी दृष्टि जीवन मूल्यों के प्रति सकारात्मक दृष्टि है। यह पंक्ति किस कविता के लिए सटीक है? ए छायावादी काव्य, बी नई कविता, सी अकविता और डी भूखी पीढ़ी की कविता। तो दोस्तों देखिए क्या बात कही जा रही है, क्षणवादी और लघु मानववादी दृष्टि से जुड़े हुए जो जीवन मूल्य हैं उनकी अभिव्यक्ति किस काव्य में की गई? तो छायावादी काव्य तो कल्पना, आध्यात्म, रहस्यवाद और सौंदर्य का काव्य है, उसकी चर्चा यहाँ नहीं की गई है, तो ये विकल्प तो गलत हो गया। नई कविता में क्षणवाद भी है, लघु मानववादी दृष्टि भी है, तो नई कविता के विषय में ये कथन पूरी तरह से सही है। अकविता पूरे सभी प्रकार के बंधनों को तोड़कर विकसित होने वाली कविता है जो जीवन के कटु यथार्थ को अभिव्यक्त करती है, और भूखी पीढ़ी की कविता भी जीवन के कटु यथार्थ की अभिव्यक्ति की कविता है। तो ऐसी स्थिति में ये बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। आगे चलें।
कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इंदुमती सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित, इंदुमती सन 1900 प्रकाशन वर्ष, इंदुमती किशोरी लाल गोस्वामी लेखक, इंदुमती सुदर्शन पत्रिका में प्रकाशित। तो दोस्तों देखिए, इंदुमती सन 1900 में प्रकाशित हुई, ये बात बिल्कुल सही है। इंदुमती सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई, ये बात भी बिल्कुल सही है। इंदुमती के लेखक किशोरी लाल गोस्वामी हैं, ये बात भी बिल्कुल सही है। केवल डी विकल्प असंगत है, क्योंकि इंदुमती सुदर्शन में नहीं बल्कि सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई, तो आंसर होगा हमारा डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। देखिए, इस तरफ प्रेमचंद के उपन्यास दिए गए हैं और इस तरफ उनका प्रकाशन वर्ष है। हमें प्रत्येक उपन्यास को उसके सही प्रकाशन वर्ष के साथ सुमेलित करना है। तो सेवा सदन के सामने लिखा है 1931, गबन 1918, रंगभूमि 1926 और कायाकल्प 1925। तो दोस्तों, सेवा सदन का प्रकाशन वर्ष है 1918, गबन का प्रकाशन वर्ष है 1931, रंगभूमि का प्रकाशन वर्ष है 1925 और कायाकल्प का प्रकाशन वर्ष है 1926। अब देखते हैं कि कौन सा विकल्प हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। तो सेवा सदन यानी ए का आ रहा है दूसरा और बी का पहला, ए का दूसरा और बी का पहला, डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। ए का दूसरा आ रहा है, बी का पहला आ रहा है और सी और डी चौथा और तीसरा आ रहे हैं। सी चौथा और डी तीसरा, तो यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा डी, आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। फिर एक सुमेलित वाला सवाल आ गया है। सुमेलित के सवाल सेट और नेट दोनों में बराबर बहुत अधिक पूछे जाते हैं, तो आपको इस बात की ओर विशेष ध्यान रखना है। यहाँ उपन्यासकारों के नाम है और यहाँ उपन्यासों के नाम है और हमें इनको सुमेलित करना है, यानी लेख किस लेखक ने कौन सा उपन्यास लिखा उसके साथ उसका मेल करना है। पहला है वृंदावन लाल वर्मा अप्सरा, दूसरा निराला हृदय की परख, तीसरा चतुरसेन शास्त्री चित्रलेखा, डी भगवती चरण वर्मा गढ़ कुठार। तो देखिए दोस्तों, वृंदावन लाल वर्मा के द्वारा लिखा गया उपन्यास है गढ़ कुंडार, निराला के द्वारा लिखा गया उपन्यास है अप्सरा, चतुरसेन शास्त्री के द्वारा लिखा गया उपन्यास है हृदय की परख और भगवती चरण वर्मा की बहुत ही प्रसिद्ध औपन्यासिक कृति है चित्रलेखा। अब देखते हैं कि कूट में कौन सा प्रश्न हमारे इस प्रश्न का कौन सा विकल्प हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। ए का आ रहा है चौथा और बी का पहला, ए का चौथा बी का पहला, यानी ए विकल्प ही हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। सी का दूसरा और डी का तीसरा, सी का दूसरा और डी का तीसरा, यानी प्रश्न का सही उत्तर होगा ए, तो आंसर होगा हमारा ए। अगला प्रश्न।
शेखर एक जीवनी 1941 के प्रकाशन के साथ ही हिंदी उपन्यास की दिशा में एक नया मोड़ आया, ये एक कथन है। दूसरा कथन है, दादा कॉमरेड 1941 में पूंजीवाद का विरोध और समाजवाद का समर्थन है। इन कथनों से संबद्ध सही विकल्प का चयन कीजिए। ए दोनों सही, बी ए सही, बी गलत, सी दोनों गलत, डी ए गलत और बी सही। तो दोस्तों देखिए, शेखर एक जीवनी अज्ञेय का उपन्यास है और ये बात डॉक्टर नगेंद्र ने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में स्पष्ट रूप से कही है कि शेखर एक जीवनी जब 1941 में प्रकाशित हुआ तो उपन्यास लेखन की दिशा में एक बहुत बड़ा बदलाव आया, यानी ये कथन पूरी तरह से सही है। अब दादा कॉमरेड यशपाल का उपन्यास है, इसका प्रकाशन भी 1941 में ही हुआ और इस उपन्यास में पूंजीवाद का विरोध किया गया है, समाजवाद का समर्थन किया गया है, यानी दोनों ही कथन अपने आप में सही हैं। तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, आंसर होगा हमारा ए। अगला प्रश्न, कौन सा युग्म सुमेलित है? फणीश्वरनाथ रेणु, रतिनाथ की चाची, नागार्जुन, परती परिकथा, राही मासूम रजा, आधा गाँव, रांगेय राघव, सूखता हुआ तालाब। तो दोस्तों देखिए, फणीश्वरनाथ रेणु के द्वारा लिखित तो उपन्यास है परती परिकथा, यानी ये विकल्प सुमेलित नहीं है और हमें सुमेलित विकल्प ढूंढना है। नागार्जुन के द्वारा लिखित उपन्यास है रतिनाथ की चाची, यानी ये भी सुमेलित नहीं है। राही मासूम रजा के द्वारा लिखित उपन्यास है आधा गाँव, ये बिल्कुल सही है। और रांगेय राघव के द्वारा रचित कृति यानी उपन्यास सूखता हुआ तालाब नहीं है, बल्कि सूखता हुआ तालाब राम दरश मिश्र के द्वारा रचित उपन्यास है। तो ऐसी स्थिति में हमारे प्रश्न का सही उत्तर है सी, तो आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, कौन सा युग्म सुमेलित है? कमलेश्वर, जहाँ लक्ष्मी कैद है, राजेंद्र यादव, खोई हुई दिशाएँ, मोहन राकेश, मलबे का मालिक और इलाचंद जोशी, गैंग्रीन। तो दोस्तों हमें बताना है कौन सा युग्म सुमेलित है। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, ये सब कहानियों के नाम हैं और ये सब कहानीकार हैं। तो कमलेश्वर के द्वारा रचित कहानी नहीं है जहाँ लक्ष्मी कैद है, यानी ये सुमेलित नहीं है। कमलेश्वर के द्वारा रचित कहानी है खोई हुई दिशाएँ, और राजेंद्र यादव के द्वारा रचित कहानी है जहाँ लक्ष्मी कैद है, यानी ये विकल्प भी बिल्कुल गलत है। मोहन राकेश ने मलबे का मालिक कहानी लिखी, बहुत ही प्रसिद्ध कहानी है, कई बार हम इस पर चर्चा कर चुके हैं और कहानियों के सत्रों में भी हमने इस पर बहुत अच्छी चर्चा की है। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। इलाचंद जोशी के द्वारा रचित कहानी गैंग्रीन नहीं है, बल्कि गैंग्रीन अज्ञेय के द्वारा रचित कहानी है। तो ऐसी स्थिति में उत्तर हमारा होगा सी। अगले प्रश्न पर आते हैं।
कौन सा नाटक भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा रचित नहीं है? ए, भारत आरत, बी, अंधेर नगरी, सी, सत्य हरिश्चंद्र और डी, भारत दुर्दशा। आप अच्छी तरह से जानते हैं दोस्तों, अंधेर नगरी, सत्य हरिश्चंद्र और भारत दुर्दशा तीनों भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा रचित नाटक हैं। केवल भारत आरत उनके द्वारा रचित नाटक नहीं है और इस नाटक के रचयिता हैं खड्ग बहादुर मल्ल और इस नाटक की उन्होंने रचना की थी अठारह ईस्वी। तो इस बात को ध्यान में रखेंगे, यानी ए विकल्प हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, कौन सा नाटक जयशंकर प्रसाद रचित नहीं है? ए जन्मे जय का नागयज्ञ, B Maharana Pratap, C Vishakhadatta, D Skandagupta. Vishakh, C Vishakh और डी स्कंदगुप्त। तो दोस्तों जयशंकर प्रसाद के द्वारा रचित नाटक है जन्मे जय का नागयज्ञ, विशाख और स्कंदगुप्त। केवल महाराणा प्रताप उनके द्वारा रचित नाटक नहीं है, तो ऐसी स्थिति में आंसर हमारा होगा बी। अगले प्रश्न पर आते हैं, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? हरिकृष्ण प्रेमी, रक्षाबंधन, लक्ष्मी नारायण मिश्र, राक्षस का मंदिर, श्रीनिवास दास, अंधा कुआँ, उपेंद्र नाथ अश्क, अंजो दीदी। तो दोस्तों हरिकृष्ण प्रेमी के द्वारा रचित कृति है रक्षाबंधन, बिल्कुल सही है, सुमेलित है। लक्ष्मी नारायण मिश्र ने राक्षस का मंदिर नामक नाटक लिखा, यह भी बिल्कुल सही है। श्रीनिवास दास के द्वारा रचित नाटक नहीं है अंधा कुआँ, अंधा कुआँ के रचनाकार हैं लक्ष्मी नारायण लाल। और उपेंद्रनाथ अश्क के द्वारा रचित नाट्यकृति है अंजो दीदी, यानी सी विकल्प सुमेलित नहीं है और यही हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? भीष्म साहनी, हानुश, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, बकरी, सुरेंद्र वर्मा, आठवां सर्ग, शंकर शेष, मिस्टर अभिमन्यु। डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि ये शंकर शेष के द्वारा रचित नहीं बल्कि ये भी लक्ष्मी नारायण लाल के द्वारा रचित नाटक है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा डी। अगला प्रश्न, समस्या पूर्ति किस काल की कविता की प्रमुख प्रवृत्ति है? विकल्प है भारतेंदु युग, प्रगतिवाद, छायावाद और प्रयोगवाद। आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, ये विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। जब भी कभी कवि सम्मेलन भारतेंदु युग में आयोजित होते थे, मैंने आपसे चर्चा भी की थी, उस समय मंच पर तत्काल कोई एक विषय कवि को दे दिया जाता था और वह उस विषय की जो प्रारंभिक पंक्ति उसे दी जाती थी उसके आगे पूरी की पूरी काव्य सृजन किया करते थे और इसे कहा जाता था समस्या पूर्ति। तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है।
अगला, शिव शंभू का चिट्ठा लिखने वाले निबंधकार हैं A Balmukund Gupt, B Shiv Pujan Sahay, C Nathuram Sharma Shankar या डी सरदार पूर्ण सिंह। तो दोस्तों ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि शिव शंभू का चिट्ठा नामक जो पुस्तक है वो बाल मुकुंद गुप्त के द्वारा लिखी गई है। आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, विद्यानिवास मिश्र का निबंध संग्रह इनमें से नहीं है। विकल्प तुम चंदन हम पानी, बी गेहूं और गुलाब, सी आँगन का पंछी और बंजारा मन, डी मैंने सिल पहुंचाई। तो दोस्तों तुम चंदन हम पानी विद्यानिवास मिश्र का निबंध संग्रह है, आँगन का पंछी और बंजारा मन भी विद्यानिवास मिश्र का संग्रह है और मैंने सिल पहुंचाई भी उनका निबंध संग्रह है। केवल गेहूँ और गुलाब निबंध संग्रह उनका नहीं है, बल्कि ये निबंध संग्रह है राम वृक्ष बेनीपुरी का। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, आंसर होगा बी। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों में सांस्कृतिक विरासत के वर्चस्व के साथ नवीन जीवन बोध, उत्कट जिजीविषा और नई सामाजिक समस्याओं के बीच राह पाने की ललक सर्वत्र दिखाई देती है। किन बातों की तरफ़ ध्यान दिलाया गया है? सांस्कृतिक विरासत की वर्चस्व यानी प्रधानता, सांस्कृतिक विरासत की प्रधानता है, जीवन के प्रति नई दृष्टि है, उत्कट जिजीविषा यानी विषम परिस्थितियों में भी जीवन को जीने की अदम्य लालसा है और नई सामाजिक समस्याओं के बीच से समाधान तलाश करने की राह निकालने की ललक यानी प्रवृत्ति भी वहाँ दिखाई देती है। ये कथन पूरी तरह से सही है। दूसरा है, विद्यानिवास मिश्र की तरह कुबेरनाथ राय भी हजारी प्रसाद द्विवेदी संस्थान के निबंधकार हैं। इन कथनों से संबद्ध सही विकल्प कौन सा है? तो दोस्तों ये कथन भी बिल्कुल सही है। विद्यानिवास मिश्र और कुबेरनाथ राय हजारी प्रसाद द्विवेदी संस्थान के निबंधकार हैं, यानी जिस ललित निबंध लेखन परंपरा का सूत्रपात हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अपने कुटज, शिरीष के फूल, अशोक के फूल जैसे निबंधों से किया, उसी परंपरा को आगे बढ़ाया ललित निबंधकार विद्यानिवास मिश्र और कुबेरनाथ राय ने। तो ये दोनों कथन पूरी तरह से बिल्कुल सही है। कुटज और अशोक के फूल इस बात का, शिरीष के फूल इस बात का प्रमाण है कि उनके निबंधों में सांस्कृतिक विरासत है, नई जीवन दृष्टि है और जीवन जीने की लालसा है। शिरीष के फूल के माध्यम से भी हम पढ़ चुके हैं शिरीष के फूल, शिरीष के फूल के माध्यम से भी उन्होंने उत्कट जिजीविषा की अभिव्यक्ति की है। तो अब देखते हैं विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही है। कथन बी का कथन ए से कोई संबंध नहीं, बिल्कुल गलत।
दोनों सही हैं, दोनों गलत हैं, ए गलत और बी सही है। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है क्योंकि दोनों ही कथन अपने आप में सही है। आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी, मारे सी मोहि कुठाओ, रामचंद्र शुक्ल चिंतामणि, हजारी प्रसाद द्विवेदी छितवन की छां, कुबेरनाथ राय रस आखेटक। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है क्योंकि ये सुमेलित नहीं है। छितवन की छां निबंध संग्रह विद्या निवास मिश्र का है। शेष सभी निबंध संग्रह और उनके लेखकों के नाम सुमेलित है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी के द्वारा लिखा गया निबंध है मारे सिमोही कुठाओ, रामचंद्र शुक्ल ने चिंतामणि में निबंधों का संकलन किया और कुबेरनाथ राय के निबंधों का संकलन है रस आखेटक। तो आंसर इस प्रश्न का होगा सी। अगला प्रश्न, इनमें से सुमेलित नहीं है। नगेंद्र रसवादी समीक्षक, नंदुलारे वाजपेयी छायावादी समीक्षक, नामवर सिंह मार्क्सवादी समीक्षक और हजारी प्रसाद द्विवेदी मनोविश्लेषणवादी समीक्षक। तो दोस्तों डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है क्योंकि ये सुमेलित नहीं है। हजारी प्रसाद द्विवेदी का मनोविश्लेषणवादी समीक्षा से कोई संबंध है ही नहीं। बाकी कथन बिल्कुल सही है। नगेंद्र रसवादी समीक्षक हैं, नंदुलारे वाजपेयी छायावादी या फिर सौष्ठववादी भी माने जाते हैं। और नामवर सिंह मार्क्सवादी समीक्षक है, ये बात भी बिल्कुल स्पष्ट है। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, मनोविश्लेषणवादी समीक्षक नहीं है। अज्ञेय, प्रकाश चंद्र गुप्त, देवराज उपाध्याय और इलाचंद जोशी। तो अज्ञेय मनोविश्लेषणवाद से जुड़े हैं, देवराज उपाध्याय और इलाचंद जोशी भी मनोविश्लेषणवाद से जुड़े हैं, केवल प्रकाश चंद्र गुप्त नहीं जुड़े हैं। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। आंसर हुआ बी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। हजारी प्रसाद द्विवेदी कबीर, रामविलास शर्मा प्रगतिशील साहित्य की समस्याएँ, देवराज उपाध्याय आधुनिक हिंदी कथा साहित्य और मनोविज्ञान और लक्ष्मीकांत वर्मा कविता के नए प्रतिमान। तो डी विकल्प सुमेलित नहीं है। बाकी सभी कृतियाँ अपने लेखकों के से सुमेलित हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर नामक ग्रंथ लिखा, रामविलास शर्मा ने प्रगतिशील साहित्य की समस्याएँ नाम से ग्रंथ लिखा, देवराज उपाध्याय ने आधुनिक हिंदी कथा साहित्य और मनोविज्ञान लिखा, लेकिन लक्ष्मीकांत वर्मा ने कविता के नए प्रतिमान नाम से ग्रंथ नहीं लिखा, बल्कि ये ग्रंथ लिखा गया नामवर सिंह के द्वारा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा डी। अगला प्रश्न, आंचलिक उपन्यास नहीं है। मछली मरी हुई, अलग-अलग वैतरणी, जल टूटता हुआ और परती परिकथा। तो दोस्तों अलग-अलग वैतरणी शिव प्रसाद सिंह।
का एक आंचलिक उपन्यास है। जल टूटा टूटता हुआ रामदरश मिश्र का आंचलिक उपन्यास है। परती परिकथा फणीश्वर नाथ रेणु का उपन्यास है। केवल मछली मरी हुई जो राजकमल चौधरी का है, ये आंचलिक उपन्यास नहीं है, ये उपन्यास समलैंगिकता पर आधारित है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ए। अगला प्रश्न, कौन सी रचना मैत्रेयी पुष्पा की नहीं है? ए शेष कादम्बरी, बी कही कही ईसुरी फाग, सी चाक और डी झूलानाथ। तो दोस्तों शेष कादम्बरी मैत्रेयी पुष्पा की रचना नहीं है, ये सभी उपन्यासों के नाम है दोस्तों। ये अलका सरावगी की रचना है, अलका सरावगी द्वारा रचित उपन्यास है। शेष तीनों मैत्रेयी पुष्पा के द्वारा लिखे गए हैं, तो आंसर इस प्रश्न का होगा ए। अगला प्रश्न, चित्र तुरंग न्याय से नट को ही वास्तविक रा, राम समझकर दर्शक अनुभूति करता है, यह मान्यता किसकी है? भट्टनायक, शंकुक, अभिनव गुप्त और भट्ट लोलट। तो दोस्तों बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। चित्र तुरंग न्याय के द्वारा रसानुभूति की बात शंकुक ने अपने व्याख्या रस सिद्धांत की व्याख्या के अंतर्गत कही थी, तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, इनमें से रस का व्याख्याकार नहीं है। A Nagendra, B Ramchandra Shukla, C Shyam Sundar Das और डी प्रकाश चंद्रगुप्त। तो डॉक्टर नगेंद्र ने रस की व्याख्या की है, रामचंद्र शुक्ल ने की है, श्याम सुंदर दास ने की है, लेकिन प्रकाश चंद्रगुप्त एक आलोचक और साहित्यकार हैं, रेखा चित्रकार के रूप में इनकी बहुत अच्छी खासी पहचान है, तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला, अरस्तु के परवर्ती व्याख्याकारों ने विरेचन के तीन अर्थ किए हैं, इनमें से कौन सा अर्थ व्याख्याकारों ने नहीं किया? ए अर्थपरक, बी नीतिपरक, सी धर्मपरक या कलापरक। तो दोस्तों अरस्तु का जो विरेचन सिद्धांत है उसकी जो व्याख्या की गई है वो नीति के आधार पर, धर्म के आधार पर और कला के आधार पर की गई है, अर्थ के आधार पर नहीं की गई। तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, पेरीइप्सुस का संबंध है उदात्त से, विरेचन से, अनुकरण से या आध्यात्म से। तो दोस्तों पेरीइप्सुस जो है वो लॉन्जाइनस का ग्रंथ है और इस लॉन्जाइनस का संबंध है उदात्त सिद्धांत से, तो ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है।
अगला प्रश्न, aacharyaramchandrashukla ने किन दो सिद्धांतों में साम्य की बात की है? अनुकरण सिद्धांत, वक्रोक्ति सिद्धांत, अभिव्यंजनावाद रस सिद्धांत, अभिव्यंजनावाद वक्रोक्ति सिद्धांत, औदात्य सिद्धांत, औचित्य सिद्धांत। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि शुक्ल जी ने अपने एक निबंध में लिखा है कि अभिव्यंजनावाद ही वास्तव में वक्रोक्तिवाद है। तो उससे स्पष्ट होता है कि उन्होंने अभिव्यंजनावाद और वक्रोक्ति सिद्धांत को समान माना है, उसमें साम्य की बात की है। तो आंसर होगा हमारा सी। अगला प्रश्न, नागमती वियोग खंड की पहली पंक्ति कौन सी है? पाट महादेई हारू, चढ़ा अषाढ़ गगन गाजा, नागमती चितौर पथेरा, पियो वियोग अस बाउर जीव। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। नागमती वियोग खंड की पहली पंक्ति है नागमती चितौर पथेरा, यानी नागमती अपने प्रियतम के आगमन के लिए निरंतर रास्ता देख रही है, राह देख रही है। तो ये पहली पंक्ति है नागमती वियोग खंड की, आंसर होगा हमारा सी। अगले प्रश्न पर आते हैं। जाय कहो बूझी कुशलात, यह पंक्ति किसने किससे कही? कृष्ण ने उद्धव से, गोपियों ने उद्धव से, उद्धव ने गोपियों से, या उद्धव ने कृष्ण से? पहली बात तो ये कि ये पंक्ति सूर के भ्रमर गीत सार से ली गई है और ये कथन, ये पंक्ति गोपियों ने उद्धव से कही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है बी। अगला प्रश्न, प्रेम गाथाओं के संदर्भ में शुक्ल जी का विचार इनमें से कौन सा नहीं है? ए, प्रेम गाथाओं की रचना फारसी की मसनवी शैली के ढंग पर हुई। बी, इस शैली की प्रेम कथाएँ एक ही छंद में लिखी होती हैं। सी, इस शैली की प्रेम गाथाएँ मुसलमानों और हिंदुओं ने समान रूप से लिखी हैं। डी, ये प्रेम कहानियाँ पूर्वी हिंदी अर्थात अवधी भाषा में लिखी गई हैं। तो पूछा गया है शुक्ल जी का विचार, तो शुक्ल जी का विचार ये भी है, ये भी है और ये भी है। तीनों विचार शुक्ल जी के प्रेम गाथाओं के संबंध में है, लेकिन ये कथन शुक्ल जी के विचारों से मेल नहीं खाता। इसमें कहा गया है कि प्रेम गाथाएँ मुसलमानों और हिंदुओं ने समान रूप से लिखी, यद्यपि हिंदुओं ने भी प्रेम गाथाएँ लिखी, लेकिन उनकी संख्या बहुत कम है। मुसलमानों ने अपेक्षाकृत अधिक प्रेम गाथाएँ लिखी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में प्रकाशन वर्ष का सही क्रम है। झरना, लहर, आँसू, कामायनी, ये सभी कृतियाँ जयशंकर प्रसाद के द्वारा रचित हैं। आँसू, झरना, लहर, कामायनी, झरना, आँसू, लहर, कामायनी, लहर, झरना, आँसू, कामायनी। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों। झरना का प्रकाशन वर्ष है 1918, आँसू का है 1925, लहर का है 1933 और कामायनी का प्रकाशन वर्ष कहीं 1935 मिलता है और कहीं 1936 मिलता है। तो इस क्रम की ओर नजर डाली जाए तो सी विकल्प हमारे प्रश्न का सही उत्तर है।
अगला प्रश्न, प्रकृति के यौवन का श्रृंगार करेंगे कभी न बासी फूल, मिलेंगे वे जाकर अतिशीघ्र, आह उत्सुक है उनकी धूल। इन पंक्तियों का सही संदर्भ इनमें से कौन सा है? ए, ये पंक्तियाँ मनु ने श्रद्धा से कही। पहली बात तो ये दोस्तों कि ये कामायनी की पंक्तियाँ हैं, हम पढ़ चुके हैं श्रद्धा सर्ग में। ये पंक्तियाँ इड़ा ने कही हैं, ये पंक्तियाँ श्रद्धा ने कही हैं, ये पंक्तियाँ इड़ा ने मनु से कही हैं। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। क्यों? क्योंकि श्रद्धा के द्वारा ये मनु से कहा गया है। मनु जब हताश और निराश हैं जल प्लावन के बाद, यानी प्रलय की विभीषिका को देखने के बाद, तो उनके आत्मविश्वास को लौटाती है, उनमें आशा का संचार करने का प्रयास करती है इस प्रकार के कथनों से श्रद्धा। तो आंसर हमारा होगा सी। अगला प्रश्न, निराला के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? ए, जूही की कली से मुक्त छंद का प्रवर्तन किया। बी, निराला ने मुक्त तथा छंदबद्ध दोनों प्रकार की रचनाएँ लिखी। सी, निराला काव्य में तत्सम शब्दावली के साथ देसी भंगिमा के शब्द भी हैं। और डी, राम की शक्ति पूजा की रचना उनकी पुत्री की मृत्यु से उत्पन्न शोक के कारण हुई। तो दोस्तों, मुक्त छंद के प्रवर्तक हैं निराला, बात सही है। उन्होंने मुक्त छंद में और छंदबद्ध दोनों ही प्रकार की रचनाएँ लिखी, ये भी सही है। तत्सम शब्दावली के साथ देसी शब्दों का प्रयोग है, ये बात भी बिल्कुल सही है। लेकिन ये कथन गलत है डी, क्योंकि राम की शक्ति पूजा की रचना उनकी पुत्री की मृत्यु के शोक पर नहीं हुई थी, बल्कि राम की शक्ति उपासना को आधार बनाकर ली थी। और ये कथानक कृत्तिवास, बंगाल की रामायण कृत्तिवास पर आधारित है। और सरोज अपनी पुत्री की मृत्यु के शोक में जो लिखी गई उनकी कृति है वो है सरोज स्मृति। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, राम की शक्ति पूजा में निराला ने युग चेतना के अनुरूप दर्शन, मनोविज्ञान और राष्ट्र भावना का आधार ग्रहण कर कथा को आधुनिक रूप प्रदान किया है। दूसरा, नगेंद्र की दृष्टि में राम की शक्ति पूजा में पात्रों की चारित्रिक गरिमा का संरक्षण हुआ है। इन कथनों से संबद्ध सही विकल्प है ए, ए और बी सही हैं, बी, ए सही और बी गलत, सी, ए और बी गलत है और डी, बी और ए गलत, बी सही है और ए गलत है। ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है क्योंकि ये दोनों ही कथन राम की शक्ति पूजा के संदर्भ में बिल्कुल सही है। तो आंसर होगा हमारा ए। अगला प्रश्न, मुक्तिबोध के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है? अंधेरे में कविता का शीर्षक मुक्तिबोध ने मूलतः आशंका के द्वीप अंधेरे में रखा था। बी, मुक्तिबोध की इच्छा के बावजूद संकलन प्रकाशन के समय अंधेरे में कविता के शीर्षक से आशंका के दीप नहीं हटाया गया। सी, संकलन प्रकाशन के समय अंधेरे में कविता के शीर्षक से आशंका के दीप हटा दिया गया।
डी, अंधेरे में कविता देश के आधुनिक जन इतिहास का स्वतंत्रता पूर्व और पश्चात का एक दहकता इस्पाती दस्तावेज़ है। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है बी, क्योंकि मुक्तिबोध की इच्छा के बावजूद जब संकलन चाँद का मुँह टेढ़ा है प्रकाशित हुआ तो अंधेरे में कविता के शीर्षक से आशंका के दीप नहीं हटाया गया। ये आशंका के दीप शब्द जो है वो बाद में हटाया गया। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, कौन सा कथन असत्य है? अंधेरे में कविता अपने अंदर की इस लड़ाई की प्रतीक कविता है जिसमें घोर अवसाद और घोर विद्रोह के तत्व हैं। बी, एक केंद्रीय फैंटेसी और उसके भीतरी परतों में प्याज के छिलके की भांति छिपी हुई अन्य फैंटेसियां। सी, इस कविता का मूल कथ्य अस्मिता की खोज नहीं अपितु इसमें आध्यात्मिकता और रहस्यवादिता है। डी, मुक्तिबोध साहित्य और राजनीति की प्रगतिशील परंपरा के प्रति अत्यंत जागरूक रहने वाले कवि थे। तो दोस्तों, मुक्तिबोध की अंधेरे में के लिए ये एक कथन पूरी तरह से सही है। बी भी बिल्कुल सही है क्योंकि फैंटेसी उनकी कविता की एक बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता है, लेकिन सी कथन गलत है उनके विषय में क्योंकि इस कविता का मूल जो कथ्य है वो अस्मिता की खोज है, आध्यात्मिकता और रहस्यवादिता नहीं है। मुक्तिबोध साहित्य और राजनीति की प्रगतिशील परंपरा के लिए अत्यंत जागरूक रहने वाले कवि थे, ये भी बिल्कुल सही है। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, कबीर के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है? ए, कबीर के काव्य में रहस्यवाद मिलता है। बी, कबीर ने स्वयं को परोक्ष सत्ता की प्रिया के रूप में कल्पित किया है। सी, कबीर के अनुसार परम तत्व किसी भी, किसी में व्याप्त नहीं है। डी, कबीर के अनुसार माया महाठगनी है। तो दोस्तों, काव्य में रहस्यवाद मिलता है, बिल्कुल सही है। कबीर ने स्वयं को परोक्ष सत्ता, परोक्ष सत्ता क्या है? परोक्ष सत्ता है ब्रह्म, ब्रह्म की प्रिया के रूप में देखा है। वो पद आपको याद होगा, दुल्हन गावो मंगलाचार, हमारे घर आए राजा राम भरतार, जिसमें कबीर स्वयं को परोक्ष सत्ता की प्रियतमा के रूप में देखते हैं। तो ये कथन भी बिल्कुल सही है। कबीर के अनुसार परम तत्व किसी में व्याप्त नहीं है, ये कथन बिल्कुल गलत है क्योंकि कबीर का मानना था कि परम तत्व इस सृष्टि के कण कण में व्याप्त है। कबीर के अनुसार माया महाठगनी है क्योंकि उनका एक पद ये भी है, माया महाठगिनी हम जानी, तो उससे भी ये बात स्पष्ट हो जाती है। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? गोदान भोला झुनिया, बी शेखर एक जीवनी, शशि दुलारी, सी आधे अधूरे सावित्री जुनेजा, डी चंद्रगुप्त सिंहरण और आम्भीक। तो दोस्तों ये तो है रचनाओं के नाम और ये हैं उनके पात्रों के नाम। तो गोदान के पात्र पात्रों में बहुत सारे पात्रों के बीच भोला और झुनिया है, बिल्कुल सही है। शेखर एक जीवनी के पात्र में शशि तो है लेकिन दुलारी नहीं है। आधे अधूरे जो मोहन राकेश का नाटक है उसमें सावित्री और जुनेजा पात्र हैं, और चंद्रगुप्त जयशंकर प्रसाद का नाटक है और उसमें सिंहरण और आम्भीक दोनों नाटक हैं, या दोनों पात्र हैं। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है।
क्योंकि ये विकल्प सुमेलित नहीं है। आगे चलें। नारी पर पुरुष पर कितनी आसानी से विजय पा सकती है, इसका आज उन्हें जीवन में पहला अनुभव हुआ। यह अनुभव किसे हुआ? गोदान का कथन है दोस्तों, ये गोदान उपन्यास है प्रेमचंद का, आप सभी जानते हैं। विकल्प हैं ए मिर्जा खुर्शीद को, बी झिंगुरी सिंह को, सी मेहता को या डी राय साहब को। तो सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। मेहता के विषय में कहा गया ये कथन है। आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, सौम्य कुलपति ने मुझे गृहस्थ जीवन में प्रवेश करने की आज्ञा दे दी, यह कथन किसका है? ए सिंहरण का आम्भीक से, बी चंद्रगुप्त का चाणक्य से, सी चाणक्य का सिंहरण से या डी चाणक्य का चंद्रगुप्त से। दोस्तों जयशंकर प्रसाद के चंद्रगुप्त नाटक का संवाद है ये, और ये कथन चाणक्य के द्वारा सिंहरण से कहा गया है, तो ए विक, सी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, विशिष्ट पद रचना रीति विशेषो गुणात्मा, यह कथन किस ग्रंथ से है? काव्यालंकार सूत्रवृत्ति, रति रहस्य, रसगंगाधर या साहित्य दर्पण। तो दोस्तों ए विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि वामन ने, आचार्य वामन ने रीति सिद्धांत का प्रतिपादन किया और उन्होंने रीति सिद्धांत का प्रतिपादन किया काव्यालंकार सूत्रवृत्ति ग्रंथ में, और ये कथन उन्हीं का है जिन्हों, जिसमें उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि विशिष्ट पद रचना के द्वारा जो रचना लिखी जाती है उस विशिष्ट पद रचना को ही रीति कहा जाता है। तो आंसर होगा हमारा ए। अगला, औचित्यम रस सिद्धस्तम स्थिरम काव्यस्य जीवितम, यह कथन किसका है? आचार्य भरत, क्षेमेंद्र, राजशेखर और अभिनव गुप्त। दोस्तों देखिए, पहला शब्द है औचित्य, यानी औचित्य सिद्धांत की बात की जा रही है और औचित्य सिद्धांत के प्रतिपादक थे क्षेमेंद्र। जाहिर सी बात है कि यह कथन क्षेमेंद्र का है, तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, जिसमें उन्होंने औचित्य को काव्य की प्राण शक्ति माना है, काव्य से जीवितम यानी काव्य की प्राण शक्ति माना है, तो आंसर होगा हमारा बी। अगला प्रश्न, aacharyaramchandrashukla के संदर्भ में कौन सी उक्ति गलत है? ए शुक्ल जी ने व्यक्ति धर्म के स्थान पर लोक धर्म को श्रेयस्कर बताया, बिल्कुल सही है। शुक्ल जी के अनुसार लोक हृदय में हृदय के लीन होने की दशा का नाम रस दशा है। यहाँ कुछ टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, इस रस को काट देंगे, ये रस दशा दो बार आ गया है। तीसरा है, शुक्ल जी ने सूफी कवि जायसी को भक्तों की कोटि में परिगणित किया है, ये भी दो बार आ गया है। शुक्ल जी छायावाद के आध्यात्मिक रहस्यवादी रूप के समर्थक थे। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है डी, क्योंकि ये उक्ति आचार्य शुक्ल के विषय में गलत है, बाकी तीनों कथन पूर्णतः सही है, तो आंसर होगा हमारा डी। अगला प्रश्न, काव्यम यशसे अर्थकृते व्यवहार विदे शिवेतर क्षयते सद्यः परनिवृत्तये कांत सम्मितयो उपदेश युते। युजे, इस कथन के विषय में कौन सा युग्म सही है? सबसे पहले इस कथन को समझ लेते हैं हम। इसमें कहा गया है, काव्य के प्रयोजन पर बात की जा रही है और काव्य के प्रयोजन बताए गए हैं काव्य, काव्यम यश से यानी यश प्राप्ति के लिए, अर्थकृत्य धन प्राप्ति के लिए, व्यवहार का व्यवहारिक ज्ञान सीखने के लिए, विदेय यानी ज्ञान बढ़ाने के लिए, शिवेतर यानी जो कुछ भी संसार में अमंगलकारी है उसके क्षय यानी नाश के लिए, सद्य परनिवृत्तये और सहज मुक्ति प्राप्त करने के लिए और कांता सम्मित उपदेश के लिए काव्य सृजन किया जाता है। तो ये कथन भरत के काव्य प्रयोजन का नहीं है, भामह काव्य प्रयोजन नहीं है, रुद्रट काव्य हेतु नहीं है, बल्कि मम्मट के काव्य प्रयोजन से संबंधित है। तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, आचार्य भरत ने कितने रसों का वर्णन किया? ए सात, बी आठ, सी नौ और डी छह। इसकी चर्चा हम अपने रस वाले सत्र में कर चुके हैं। बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि आठ रस मूलतः आचार्य भरत ने माने थे। शांत, भक्ति और वात्सल्य, ये तीन रस बाद में जोड़े गए और इस प्रकार आज रसों की संख्या ग्यारह मानी जाती है। तो आंसर हमारा होगा बी। अगला प्रश्न, कौन सा युग्म सुमेलित? मम्मट ध्वन्यालोक, भामह काव्य प्रकाश, दंडी काव्यादर्श और डी आनंदवर्धन काव्यालंकार। तो दोस्तों इसमें सबसे अधिक सुमेलित जो विकल्प है वो है सी, क्योंकि दंडी ने काव्यादर्श की रचना की, मम्मट ने ध्वन्यालोक की रचना नहीं की, बल्कि आनंदवर्धन ने ध्वन्यालोक की रचना की। तो इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सी। अगला प्रश्न, काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, यह पंक्ति किसकी है? ए भामह, बी सी वामन या डी रुद्रट। तो इसकी चर्चा भी हम अलंकारों के सत्र में कर चुके हैं। दंडी के द्वारा कही गई उक्ति है ये, जिसमें अलंकारों को परिभाषित किया गया है और कहा गया है कि जो धर्म काव्य की शोभा में वृद्धि करते हैं वही अलंकार कहलाते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बी। प्रसाद के नाटकों के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? ए, प्रसाद के नाटकों में देव, असुर एवं मानव तीनों श्रेणी के पात्र हैं। बी, प्राचीन सामाजिक और नैतिक आदर्श के साथ नवीन व्यक्ति स्वातंत्र्य का संगम प्रसाद में नहीं मिलता। प्रसाद के नाटकों में राष्ट्रीय एवं सांस्कृतिक चेतना है। डी, ध्रुव स्वामिनी नाटक में विवाह विच्छेद पर प्रसाद जी का दृष्टिकोण उन्हें संस्कृति का सजग दृष्टा घोषित करता है। तो देखिए दोस्तों, ये कथन बिल्कुल सही है प्रसाद के नाटकों के विषय में, क्योंकि उनके नाटकों में देव, दैवीय पात्र भी हैं, असुर भी हैं और मनुष्य भी हैं। प्राचीन सामाजिक और नैतिक आदर्शों के साथ नवीन व्यक्ति स्वातंत्र्य का संगम प्रसाद में नहीं मिलता, ये कथन गलत है, बल्कि उनमें मिलता है।
तो यही इस प्रश्न का सही उत्तर है। प्रसाद के नाटकों में राष्ट्रीय और सांस्कृतिक चेतना भी है और ध्रुव स्वामिनी उनका जो नाटक है, वो विवाह विच्छेद पर आधारित नाटक है, जो उनके नए दृष्टिकोण को, विवाह विच्छेद के विषय में नए दृष्टिकोण को, नारी के अधिकारों को अभिव्यक्त करता है। तो ऐसी स्थिति में बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, निर्गुण भक्ति में माधुर्य भाव का समावेश होने पर क्या होता है? ए, अद्वैतवाद का अभ्युदय होता है, बी, सगुण भक्ति का अभ्युदय होता है, सी, रहस्यवाद का अभ्युदय होता है और डी, ज्ञानवाद का अभ्युदय होता है। सबसे सही विकल्प है रहस्यवाद का अभ्युदय होता है, क्योंकि रहस्यवाद का सृजन काव्य में तभी होता है जब निर्गुण भक्ति में माधुर्य भाव आता है। यानी कबीर जब स्वयं को प्रियतमा के रूप में और ब्रह्म को प्रियतम के रूप में देखकर कथन करते हैं तो वहाँ रहस्यवाद की सहज ही सुंदर अभिव्यक्ति हो जाती है, सृजन हो जाता है। तो रहस्यवाद का अभ्युदय इस प्रश्न का सही उत्तर है, आंसर होगा सी। अगला प्रश्न, भारत में प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन से जुड़ा कौन सा संदर्भ सही है? 1936 सज्जाद जहीर अलीगढ़, बी 1936 प्रेमचंद लखनऊ, सी 1936 मुल्कराज आनंद इलाहाबाद और डी 1936 प्रसाद बनारस। तो दोस्तों बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। वैसे तो अधिकांश इनमें से विकल्प जो है प्रगतिशील लेखक संघ से जुड़े हुए हैं, लेकिन हमसे पूछा गया है प्रगतिशील लेखक के संघ के प्रथम अधिवेशन के विषय में। तो प्रथम अधिवेशन 1936 में लखनऊ में हुआ था, जिसके सभापति यानी अध्यक्ष बनाए गए थे प्रेमचंद। तो बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, वाक्यम रसात्मकम काव्यम पंक्ति किसकी है? आचार्य भरत, विश्वनाथ, राजशेखर या वामन। तो दोस्तों बी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। आचार्य विश्वनाथ ने कहा ये वाक्यम रसात्मकम काव्यम क्या कि सरस वाक्य ही काव्य है। इस तरह से कहकर उन्होंने काव्य की परिभाषा दी। तो आंसर इसका होगा बी। अगला प्रश्न, शेखर का संपर्क किस पात्र से नहीं है? अज्ञेय के एक उपन्यास पर हम अभी एक प्रश्न में बात कर चुके हैं। 1941 में प्रकाशित एक उपन्यास है अज्ञेय का, शेखर एक जीवनी, और उसमें उसके पर आधारित है, शेखर उसका नायक है। उस पर आधारित प्रश्न है ये कि इनमें से कौन सा पात्र ऐसा है जो शेखर के संपर्क में नहीं आया। विकल्प है शारदा, शशि, सरस्वती या शुचिता। तो शारदा, शशि और सरस्वती ये तीनों पात्र उस उपन्यास में मौजूद हैं और शेखर के संपर्क में आते हैं, लेकिन शुचिता नाम का पात्र वहाँ है ही नहीं, तो संपर्क में आने का प्रश्न ही नहीं उठता। तो आंसर होगा हमारा डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने एक भी ऐतिहासिक उपन्यास नहीं लिखा? रांगेय राघव, वृंदावन लाल वर्मा, चतुरसेन शास्त्री और नागार्जुन। तो दोस्तों डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि नागार्जुन ने कोई ऐतिहासिक उपन्यास नहीं लिखा। चतुरसेन शास्त्री ने बहुत सारे ऐतिहासिक उपन्यास लिखे, जिनमें सोमनाथ महालय एक बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास है जिसमें उन्होंने ऐतिहासिक तथ्यों का पूरी तरह से संरक्षण किया है। वृंदावन लाल वर्मा ने तो महारानी दुर्गावती, झांसी की रानी जैसे कई उपन्यास ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर लिखे। रांगेय राघव का मुर्दों का टीला एक प्रसिद्ध ऐतिहासिक उपन्यास है, तो ऐसी स्थिति में डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न, विडंबना का अंग्रेजी पर्याय है डेविएशन, पैराडॉक्स, एब्सर्ड या आयरनी। तो दोस्तों डी विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। आयरनी को अंग्रेजी में द आयरनी ये कहा जाता है, तो डी विकल्प इस प्रश्न का सही। तो दोस्तों ये हुआ हमारा आज का सत्र जिसमें हमने लगभग पिचहत्तर 2013-14 की SET के पेपर में आए हुए प्रश्नों पर बात की। उम्मीद करती हूं कि ये आपके उत्साहवर्धन की दृष्टि से ये सत्र बहुत महत्वपूर्ण और उपयोगी साबित होगा। अगला सत्र भी इसी तरह के दूसरे 2013-14 के प्रश्न पत्र पर आधारित होगा। बेसब्री से उस सत्र का इंतजार कीजिए। नमस्कार।